दोस्तों, क्या 2024 सही समय है एक इलेक्ट्रिक गाड़ी यानी कि ईवी लेने का? इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ। मैं खुद एक नेक्सॉन EV मैक्स ओन करता हूँ, जो कि अब पच्चीस हज़ार किलोमीटर जिसको मैं चला चुका हूँ, करीबन पंद्रह महीने हो चुके हैं। तो मैं एक रिव्यू आपको देना चाहता हूँ कि क्या ईवी 2024 में लेनी चाहिए कि नहीं, और लेनी चाहिए तो कौन सी लेनी चाहिए, क्यों लेनी चाहिए, जो मिथ्स हैं Charging टाइम को लेके या फिर Charging इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए लेके या फिर चार्जर्स अवेलेबल है कि नहीं, बीच में गाड़ी बंद हो जाएगी तो क्या करेंगे, सब चीज़ों की इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। फटाफट से इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, मेरा नाम है उदित शर्मा। ये हम पॉडकास्ट लेके आएँगे, ईवी न्यूज़ लेके आएँगे, Charging रूट लेके आएँगे कि यहाँ से यहाँ जाना है तो आपको कौन-कौन से चार्जर्स मिलेंगे, उन चार्जर्स का क्या रिव्यू है, क्या स्टेटस है, वो चल रहे हैं कि नहीं, वहाँ पर खाना कैसा मिल रहा है, आप सीरियसली खाना खा पाएंगे कि नहीं, क्योंकि एक घंटा अगर आप चार्ज करते हो तो आप इजीली ऐसी जगह पर रुकना चाहते हो जहाँ पे आप लंच कर सकें, डिनर कर सकें, क्योंकि एक घंटे में लंच करोगे इतने में गाड़ी चार्ज हो जाएगी। This is the main motto ना, जब भी आप गाड़ी चार्ज करते हो तो खाना खाएं तो टाइम वेस्ट ना हो। एक इलेक्ट्रिक गाड़ी को कैसे कम से कम कॉस्ट में चलाना है वो भी मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। सब चीज़ों के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले मैं अपना ओनरशिप एक्सपीरियंस आपको बता दूँ। मेरी गाड़ी है नेक्सॉन EV मैक्स, जो मैंने करीबन 20 लाख रुपए की खरीदी थी और उस गाड़ी को मैं यूज़ कर रहा हूँ करीबन 15-16 महीने से, और 15-16 महीने में मैंने उसे पच्चीस हज़ार किलोमीटर चलाया है। एवरेज अराउंड निकल के आता है करीबन करीबन 50-60 किलोमीटर पर डे के हिसाब से। अभी मैंने इसको मिक्स्ड यूज़ किया है, सिटी में 50% और हाईवेज पे 50%। तो मैं उसको भी बताऊंगा कि सिटी में क्या कॉस्टिंग आती है चलाने की, घर पर चार्ज कर रहे हो तो क्या कॉस्टिंग आती है चलाने की, और जब आप आउटसाइड चार्ज कर रहे हो तो क्या कॉस्टिंग आती है इस गाड़ी को चलाने की, वो मैं आगे बात करूंगा। लेकिन उससे पहले मैं दो चीज़ें बता दूं कि EV vehicles are fun to drive. जब आप इन्हें ड्राइव करते हो तो बहुत मज़ा आता है चलाने में, because सबसे पहले तो प्रीमियमनेस बहुत रहती है, क्लच और गियर का कोई चक्कर नहीं रहता है। और ये बात भी एक बात है कि जब आप बेस मॉडल किसी भी गाड़ी का ले रहे हो, मान लीजिए टियागो, नेक्सॉन या फिर किसी और गाड़ी का भी पेट्रोल में, और उसी गाड़ी का सेम वेरिएंट आप ईवी में ले रहे हो बेस मॉडल, तो बेस मॉडल में यहाँ पे पेट्रोल वाले में आपको मिलेगा क्लच, गियर, सब कुछ, ऑटोमेटिक ऑप्शन नहीं मिलेगा। ऑटोमेटिक ऑप्शन के लिए आपको 1-2 लाख रुपए एक्स्ट्रा खर्च करने पड़ेंगे, जबकि ईवी में आपको बेस मॉडल से ही ऑटोमेटिक ऑप्शन देखने को मिलता है, जहां पे नो क्लच नो गियर, कोई चक्कर ही नहीं है। इसके अलावा एक्सेलरेशन एकदम फास्ट होता है। जब आप चलाते हो गाड़ी को तो जब आप एक्सेलरेटर पर पैर रखते हो तो बाकी किसी भी आइस व्हीकल, आइस व्हीकल हम पेट्रोल वाले व्हीकल्स को बोलते हैं, पेट्रोल या डीजल, उन व्हीकल से बहुत ज़्यादा एक्सेलरेट, तेज़ एक्सेलरेट करती है गाड़ी। और जीरो टू हंड्रेड जो है वो मेरी गाड़ी शायद एट नाइन सेकंड में करती है। टियागो भी अच्छी, पता नहीं मैंने चेक नहीं किया, बट हाँ ग्यारह बारह सेकंड में वो भी करती है, क्योंकि पेट्रोल वाले से ज़्यादा फास्ट रहता है एंड बहुत अच्छा एक्सपीरियंस आपको देखने को मिलता है जब आप रेड लाइट्स पे खड़े हो या फिर किसी को ओवरटेक करना है हाईवे पे, तो overtaking experience is just so amazing in EV vehicles. लोगों का Charging हैसल के बारे में बता दूं कि मेरे को अब तक सिर्फ ten percent of the time charging hassle रहा है, वो कि बहुत ज़्यादा रिमोट लोकेशंस पे एंड बहुत पहले की बात है, पिछले एक साल से तो नहीं हुआ। जब मैंने गाड़ी खरीदी थी तब तीन चार महीने में एक दो बार ऐसा हुआ था कि कहीं मैं जा रहा था वहाँ पे चार्जर्स अवेलेबल नहीं थे, लेकिन अब तो वहाँ पे भी चार्जर्स खुल गए। वो मैं ज़्यादा बताऊँ तो ट्रिप टेन परसेंट ही रहा है। पंजाब में रहा था एक्चुअली, पंजाब में एक दो जगह ऐसी थी जहाँ पे चार्जर्स नहीं मिले थे, तो इतना कुछ हैसल नहीं रहा। मैं जहाँ रुका हुआ था रात को होटल में, मैंने होटल वाले से बोला कि सर जी मुझे गाड़ी चार्ज करनी है, हम आपको पे कर देंगे। सोलह एम्पियर के सॉकेट में जिसमें गीजर लगता है या फिर हीटर लगता है, उसमें Charging का प्लग लगाया, गाड़ी चार्ज लगा दी, रात भर खड़े, मतलब रात भर वहाँ सो रहे थे ऑब्वियसली, सुबह जगह गाड़ी 98 परसेंट, अपना काम हो गया 300 किलोमीटर के लिए। रेंज का भी आपको बताएंगे। आ, पहले बात करते हैं why not petrol. ये मैंने अपना ओनरशिप एक्सपीरियंस बता दिया जो काफ़ी सही था। अब पेट्रोल क्यों नहीं लेनी चाहिए? देखो सबसे पहली चीज़ तो आपको मालूम ही है, ट्रक ड्राइवर्स की स्ट्राइक्स चल स्ट्राइक चल रही है, जिसके बाद जिसके लिए जिसकी वजह से पेट्रोल नहीं मिल रही है अभी देश में। पेट्रोल की बहुत समस्या हो रही है, लाइनें लगी हुई हैं। ये तो खैर करंट सिचुएशन है, पेट्रोल दो तीन दिन में आ जाएगी चलो मान लो, लेकिन अभी आ जाएगी बाद में नहीं आएगी। Fossil fuels are limited in the world and fossil fuels are ख़त्म हो रहे हैं। अब ख़त्म हो रहे हैं तो फिर कैसे चलाएंगे गाड़ी? एनर्जी से, इलेक्ट्रिसिटी से। अब इलेक्ट्रिसिटी किस सोर्स से आ रही है ये भी बहुत फ़र्क पड़ता है। अगर आप कोल को ही गर्म करके थर्मल पावर प्लांट से जो लाइट आ रही है उसको यूज़ करके उसी से गाड़ी चार्ज कर रहे हो तो ये इतना एनवायरनमेंट पे इम्पैक्ट नहीं डालने वाला है जितना आप सोच रहे हो कि भैया हम अपना कार्बन फुटप्रिंट ख़त्म कर रहे हैं। आप अपना ख़त्म कर रहे हो लेकिन सरकार ख़त्म नहीं कर रही ना। सरकार तो थर्मल पावर से ले रही है आपको इलेक्ट्रिसिटी। देख लेना, सर, सरकार भी हाइड्रो पावर प्लांट से भी इलेक्ट्रिसिटी देती है डिपेंडिंग ऑन द लोकेशन. तो कहाँ से वो ओरिजिनेट हो रही है जो एनर्जी इलेक्ट्रिसिटी है, उस पर बहुत फ़र्क पड़ता है। मैं पर्सनली अपना कार्बन फुटप्रिंट खत्म कर चुका हूँ, ऐसा मैं मानता हूँ, पूरा तो नहीं लेकिन हाँ गाड़ियों वाला तो ख़त्म कर चुका हूँ, बिकॉज मैंने लगा रखा है सोलर, और सोलर से मैं गाड़ी को चार्ज करता हूँ तो वो फ्री ऑफ कॉस्ट चार्ज होती है, बिकॉज सोलर में इन्वेस्टमेंट रही मेरी, मैं मानता हूँ। वो इन्वेस्टमेंट भी के बारे में भी मैं आपको आगे बताऊंगा कि क्या सोलर इन्वेस्ट करके EV vehicles, EV vehicle owners को सोलर इन्वेस्ट करना चाहिए कि नहीं, ये कोई नहीं बताता, ये मैं जरूर बताऊंगा आपको। दूसरा आएगा पेट्रोल का प्राइस। अब मैंने लिमिटेशंस तो बता दी कि भाई लिमिटेड है पेट्रोल। अब पेट्रोल का प्राइस भी तो देखो सौ सवा सौ पहुंच गया यार, कुछ कुछ स्टेट्स में तो उससे भी ज़्यादा निकल गया है। अभी थोड़ा देखो चुनाव आ रहे हैं, थोड़ा बहुत कम हो सकता है, आ, सरकार कम करेगी मे बी, लेकिन फिलहाल तो ज़्यादा है ना। और उस ज़्यादा प्राइस पे चलाने के लिए आपको पाँच से छः रुपये मिनिमम, अगर बीस का एवरेज पकड़ के चल रहे हो तब आपकी गाड़ी एवरेज दे, मतलब पाँच रुपये पर किलोमीटर पर चलती है। अब इलेक्ट्रिसिटी की गाड़ी, ईवी गाड़ी एक रुपये में चल जाती है अगर घर पर चार्ज करो तो पॉइंट एट पॉइंट नाइन में ही चल जाती है अगर ध्यान से देखोगे तो, अगर अच्छे तरीके से करते हो। और कैसे उसे कम से कम कॉस्ट में चलाना है, कैसे आप उसे कम से कम कॉस्ट में चला सकते हैं, ये भी मैं आपको आगे बताऊंगा। देखिए सबसे पहले चार मीटर से लंबी गाड़ी ले रहे हो अगर पेट्रोल या डीजल में, तो आपको करीबन करीबन बीस परसेंट टैक्स एक्स्ट्रा देना पड़ जाता है, जो कि अगर इलेक्ट्रिक गाड़ी ले रहे हो, चार मीटर से लंबी भी ले रहे हो, तो वो टैक्स आपका बचता है। अगर मान लो एक करोड़ की गाड़ी है पेट्रोल, और वही गाड़ी का इलेक्ट्रिक व्हीकल बनाया है एक करोड़ बीस लाख रुपए का। तो बीस लाख रुपए एक्स्ट्रा लग रहा है, आप ये सोचोगे। लेकिन आप ये भी तो सोचो कि उस पर जब टैक्स दोगे आप पेट्रोल वाली गाड़ी पे, तो मैं जीएसटी को हटा रहा हूँ, सिर्फ जो एडिशनल टैक्स है फोर मीटर वाला, तो एक करोड़ बीस लाख का प्राइस उसको खरीदना पड़ेगा। लेकिन इलेक्ट्रिक व्हीकल को एक करोड़ बीस लाख में ही मिलेगा वो भी, क्योंकि आपको वो चार मीटर वाला टैक्स नहीं देना पड़ा। तो ऐसा नहीं है, जो अपफ्रंट कॉस्ट है वो कैसे निकालनी है वो मैं आपको बताता हूँ। Ownership cost is high in petrol, ये सेंटेंस बहुत डीप मीनिंग रखता है। Let me explain. आपने एक टियागो EV गाड़ी ली, एक टियागो पेट्रोल गाड़ी ली। टियागो पेट्रोल आ रही है गाड़ी 5.6 लाख रुपए की और टियागो EV गाड़ी आ रही है 8.6 लाख रुपीस की। रिमेंबर, टियागो जो पेट्रोल आएगी वो बेस मॉडल आएगी, उसमें आपको गियर भी मिलेगा, क्लच भी मिलेगी, तो प्रॉब्लम रहेगी, ऑटोमेटिक नहीं रहेगी। लेकिन EV आपको ऑटोमेटिक मिलेगी बेस मॉडल में। चलो उसको हटा देते हैं, ओनरशिप कॉस्ट देख रहे हैं। अगर आप 50 से 60 किलोमीटर ड्राइव करते हो, मोटा मोटा पकड़ लेते हैं तो करीबन करीबन सत्रह सौ सोलह सौ किलोमीटर्स पर मंथ के हिसाब से बीस हज़ार किलोमीटर पर ईयर के हिसाब से मान लेते हैं। बीस हज़ार किलोमीटर आराम से चला लेता है इंसान। बीस हज़ार किलोमीटर आप पेट्रोल गाड़ी में चला रहे हो, बीस हज़ार किलोमीटर आप EV गाड़ी में चला रहे हो, तो बीस हज़ार किलोमीटर जब आप पेट्रोल गाड़ी में चला रहे हो तो पाँच रुपए के हिसाब से करीबन एक लाख रुपए आपके लगेंगे। लेकिन अब EV गाड़ी में एक रुपए के हिसाब से, अब मैं इसका भी बता दूं आपको, आप अगर EV मीटर लगवाते हैं सरकार से कह के सर हमारे पास EV गाड़ी है and we want a EV meter in our home, तो वो छः रुपये का पड़ता है राजस्थान में, तो बाकी और स्टेट्स में अलग अलग प्राइसिंग हो सकती है, लेकिन छः सात इतना ही पड़ता है। चलो मोटा मोटा पकड़ के आठ रुपये भी ले लो अगर आप नॉर्मल अपने घर की कॉस्ट से भी चार्ज करते हो तो। आठ रुपये के हिसाब से भी आपको चौबीस यूनिट की बैटरी है, आठ इंटू चौबीस होता है करीबन एक सौ नब्बे, एक सौ बानवे के आसपास, मतलब दो सौ से कम ही रहता है ना, और 200 किलोमीटर की रेंज आपको टियागो EV में मिलती है। तो करीब करीब एक से कम ही पड़ा, लेकिन चलो एक रुपये पर किलोमीटर आपको पड़ रहा है। अब लोग कहेंगे भैया हाईवे पे तो महंगा चार्ज होता है। Yes, I do understand that, I own a EV, मुझे मालूम है, ठीक है। तो बाहर चार्ज करते हैं तो दो रुपये किलोमीटर आपकी गाड़ी चार्ज होगी, करीबन करीबन डबल हो जाता है प्राइस। अब मुद्दा ये आ रहा है कि कितनी बार चला रहे हो, कितनी, मैं लेके चल रहा हूँ कि 50% आप सिटी में चार्ज कर रहे हो, अपने घर पे सिटी में चला रहे हो, और 50% चार्ज आप बाहर हाईवे पे चार्ज कर रहे हो, हाईवे पे चला रहे हो। अगर मान लो बीस हज़ार किलोमीटर चला रहे हो एक साल में, तो दस हज़ार किलोमीटर आप बाहर चलाओगे, दस हज़ार किलोमीटर सिटी में चला रहे हो। This is a fair calculation. तो उस हिसाब से दो रुपये एक रुपये के हिसाब से डेढ़ रुपये पर किलोमीटर का मैं रख रहा हूँ। तो बीस हज़ार किलोमीटर चलाने के लिए आपको तीस हज़ार रुपये खर्च करने पड़ेंगे इलेक्ट्रिसिटी वाली गाड़ी में, वहाँ एक लाख रुपए खर्च करना पड़े, तो करीबन आपके सत्तर हज़ार रुपये बच गए। आपने शुरुआत में 5.6 और 8.6 लाख में तीन लाख रुपए एक्स्ट्रा दिए, तो उन तीन लाख रुपए को आपको पूरा बराबर करने के लिए करीब करीब गाड़ी को अस्सी हज़ार से लेके एक लाख किलोमीटर चलाना पड़ेगा, और अस्सी हज़ार से एक लाख किलोमीटर आप गाड़ी को तीन या चार साल में चला लोगे, बिलीव में चला लोगे। मैंने पच्चीस हज़ार चला दी, क्योंकि पेट्रोल अभी आप भले ही कम चलाते हो, मैं मानता हूँ, आप अभी मान लो पचास साठ ही चला रहे हो, लेकिन इलेक्ट्रिक गाड़ी आने के बाद ना आप सत्तर अस्सी चलाओगे। और ये जो अस्सी हज़ार से एक लाख किलोमीटर वाला वो है ना, जो आपका टोटल इतने में आपकी पूरी रिकवर हो जाएगी कॉस्ट, तो तीन लाख रुपए एक्स्ट्रा दिए, वो आप जल्दी ही अचीव कर लोगे। बिकॉज पेट्रोल गाड़ी को आप कहीं भी ले जाने में थोड़ा सा डर लगता है, यार कहाँ ले जाए यार, दो सौ रुपये का पेट्रोल ले जाएगा, थोड़ा सा दूर भी जाना है तो स्कूटी से चलते हैं या बाइक से चलते हैं, ऐसा होता है। इलेक्ट्रिक गाड़ी में सीन नहीं रहेगा क्योंकि आपका एक रुपये लग रहा है, अरे चलो ना यार चलाओ, तो वो चीज़ भी आपको कंसिडर करनी पड़ेगी। एंड एट द एंड तीन चार साल में आपकी पूरी कॉस्ट रिकवर हो जाएगी। ये रही नॉर्मल बात, लेकिन हम हैं प्रो। एक अस्सी हज़ार रुपये का ऑन ग्रिड सोलर प्लांट आपके घर को तो बिजली दे ही देगा, लेकिन करीबन करीबन पंद्रह यूनिट पर डे की बना के देगा। पंद्रह यूनिट मतलब किलोवाट पर आवर। अब पंद्रह यूनिट एक दिन में बना रहा है। अब आपको अपनी गाड़ी के लिए कितना चाहिए? आपको अपनी गाड़ी चार दिन में चार्ज करनी है, पचास साठ किलोमीटर चला रहे हो ना, दो सौ किलोमीटर के रेंज के हिसाब से आपको सिर्फ और सिर्फ चार दिन में एक बार चार्ज करनी है। चार दिन में आपका सोलर बना रहा है पचास, पंद्रह, पंद्रह चौक साठ, साठ यूनिट्स, साठ किलोवाट पर आवर यूनिट। तो उन साठ यूनिट्स को आप गाड़ी में डालोगे एक बार, चौबीस यूनिट बचे आपके छत्तीस यूनिट, उस छत्तीस यूनिट को आप घर में भी यूज़ कर सकते हो। अस्सी हज़ार का सोलर लगवाओगे, गाड़ी आपकी फ्री चलेगी। अब वो अस्सी हज़ार की कॉस्ट और जुड़ जाएगी, तो आपको एक लाख किलोमीटर के बाद एक लाख बीस हज़ार किलोमीटर चलाना पड़ेगा। लेकिन वो भी सोचिए कि आपकी गाड़ी फ्री चल रही है तो आपकी कॉस्टिंग आ ही नहीं रही है। तो सारी कैलकुलेशन मैंने आपके लिए करके दी है। कुल मिला के कैलकुलेशन ये है कि करीब करीब आप सोलर लगवाओ या ना लगवाओ, करीब करीब सत्तर हज़ार से एक लाख किलोमीटर अगर आप गाड़ी सोलर लगवा लेते हो तो साठ सत्तर हज़ार में ही आपकी पूरे वसूल हो जाएगा। साठ सत्तर हज़ार किलोमीटर्स में आपका पूरा जो तीन लाख रुपये वसूल हो जाएगा। लेकिन अगर आप सोलर लगवा लेते हो तो शायद आपको अस्सी हज़ार से एक लाख किलोमीटर गाड़ी चलानी पड़ जाए, बट एट द एंड आपको फ़ायदा तो है, क्योंकि उसके बाद तीन साल के बाद आप गाड़ी को कितना भी चलाइए वो आपको पॉजिटिव में ही जा रहा है ओनरशिप कॉस्ट में। इसके अलावा इसके अलावा भैया पेट्रोल की गाड़ी में तेल भी डलता है, पेट्रोल नहीं जो इंजन ऑयल बोलता हूँ मैं, इंजन ऑयल डलता है। उसके अलावा सर्विसिंग में ज़्यादा पैसा खर्च होगा और सौ तरह की चीज़ें और भी होती है पेट्रोल गाड़ी में, लेकिन ईवी गाड़ी में सर्विस का इतना पैसा नहीं लगता है। ओवरऑल अगर बात करूँ तो चार साल की सर्विस करीबन करीबन पच्चीस हज़ार रुपये, बीस से पच्चीस हज़ार रुपये आपका खर्चा आना चाहिए टियागो में अगर सब कुछ ठीक रहा तो। जबकि इलेक्ट्रिक व्हीकल में वो दस से पंद्रह हज़ार रुपये, दस से बारह हज़ार रुपये में ही काम हो जाएगा टियागो ईवी की अगर हम बात करें तो। ऐसे ही सारी कैलकुलेशन नेक्सॉन ईवी के लिए आप कर सकते हो और भी बहुत सारी गाड़ियाँ उन सब के लिए कर सकते हो। लेकिन अगर आप टियागो ईवी लेना चाह रहे हो आठ लाख रुपए में तो बहुत अच्छा ऑप्शन है। कुछ अब मिथ्स की बात करते हैं जिनकी वजह से इलेक्ट्रिक कार खरीदने के लिए लोग डरते हैं। तो देखिए, जो भी इस वीडियो को देख रहे हैं उनको मैं बता दूं, कुछ मिथ्स हैं लोगों के मन में कि बिगेस्ट मिथ है Charging कहीं जाते हुए रास्ते में खत्म हो गई तो क्या करेंगे। I have a question for you, अगर आपकी पेट्रोल रास्ते में खत्म हो गई तो आप क्या करोगे?
पेट्रोल भी रास्ते में ख़त्म हो सकती है। क्या जवाब है आपका कि सर हम पेट्रोल घर से भर के चलते हैं? तो भैया Charging भी घर से भर के चलो ना, अपनी Charging पूरी करके चलो उस हिसाब से। अब बोलोगे रास्ते में खत्म होगी तो पेट्रोल पंप तो मिल जाएगा, भैया Charging स्टेशन भी मिल जाएंगे। बिल्कुल, प्लग शेयर नाम का एक ऐप है, उस ऐप में आप अपना रूट डालिए कि मुझे यहाँ से यहाँ जाना है। आप चेक कर सकते हो कि कित हर रूट पे दो से तीन चार्जर अवेलेबल है। लगभग लगभग ऑन एन एवरेज में अगर आपको बताऊं तो हर 50 से 100 किलोमीटर के बीच में आपको एक या दो चार्जर मिल ही जाता है। बड़े बड़े एक्सप्रेस पर चलो ये लिमिट बढ़ सकती है डेढ़ सौ दो सौ किलोमीटर में, लेकिन हाँ टीएगो की 200 की रेंज है और मुझे नहीं लगता बहुत कम ही लोकेशंस होंगी जहां 200 किलोमीटर में कोई भी चार्जर ना हो। और चार्जर डेली लग रहे हैं, डेली एज we speak कोई ना कोई चार्जर लग रहा होगा, कोई ना कोई बात चल रही होगी। India में करीबन दस हज़ार से लेकर बीस हज़ार चार्जर्स लग चुके हैं। टाटा के ओनर्स को पता ही नहीं होता कि और भी सौ तरह के ब्रांड्स हैं जो Charging फैसिलिटी प्रोवाइड करवाते हैं, जैसे कि स्टैटिक, जोबोल्ट, अपना जियो बीपी है, स्मार्ट EV Charging है। I have a folder पूरा है, देखो वोल्टिक है, आर्गो है, ईफिल, चार्जोन, बोल्टर, कजाम EV, Tata power, EV Y, static, Jobolt, recharge EV, Ather grid, pulse, ग्लिडा, I O C L E charge, Jio B P, Volt Panda, Go E C, smart EV charge, इतने सारे ब्रांड्स हैं जो इनके चार्जर्स लगे हुए मार्केट में। अब दिक्कत ये आ जाती है कि लोगों को इतने सारे ऐप्स डाउनलोड करने पड़ जाते हैं, डाउनलोड तो करने पड़ेंगे Charging शुरू करनी है तो, लेकिन एक प्लग शेयर का ऐप है जो उसमें सारे चार्जर एक, एक ही ऐप में लिस्टेड है और आप इजीली चेकआउट कर सकते हैं कि हम यहाँ से यहाँ जा रहे हैं तो हमें किस चार्जर पर गाड़ी चार्ज करनी है। अब उनके रिव्यूज़ के लिए मैं बैठा हूँ ना, आ, कोशिश करूँगा अगले एक साल में करीबन सौ, डेढ़ सौ, दो सौ चार्जर जो फेमस हैं उन सबका आपको रिव्यूज़ दूँ। जो रूट्स हैं, जैसे अभी मैं रिसेंट जयपुर से उज्जैन, इंदौर, ओमकारेश्वर तक गया था और उस ट्रिप पे जो जो चार्जर्स थे उन चार्जर्स का मैं रिव्यू एक आपको बताऊंगा कि कौन कौन से चार्जर का क्या रिव्यू है। सब लगभग चार्जर चल रहे थे, एक भी चार्जर बंद नहीं मिला और बढ़िया Charging पहुँच गया मैं आराम से, कोई दिक्कत नहीं आई, वापस भी आके हैसल बिल्कुल रहा नहीं। तो Charging वाला आपका मिथ बस्ट हो चुका है। दूसरा है अपना जो सबसे बड़ा मिथ है कि भैया बैटरी ख़राब हो जाएगी तो रिप्लेसमेंट कॉस्ट बहुत ज़्यादा आएगा, आठ दस लाख रुपए तो आ, बैटरी की कॉस्ट रिप्लेसमेंट आ जाएगा। ऐसा नहीं होता, आठ लाख की तो गाड़ी है यार। ऐसा होता है कि जो नॉर्मल टाटा बोल रहा है, टेस्ला बोल रहा है, बहुत सारे ब्रांड्स बोल रहे हैं, और जो रिसर्च से निकला है वो ये है कि एक इलेक्ट्रिक जो बैटरी होती है वो कम से कम पाँच लाख से सात आठ लाख किलोमीटर आराम से चलेगी, इतने में ख़राब नहीं होने वाली है। इसके बाद ख़राब हो सकती है, ऐसा नहीं कि ख़राब हो ही जाएगी, ना ना ना, ख़राब हो सकती है, लेकिन पाँच लाख तक तो कुछ नहीं बिगड़ने वाला। डेढ़ दो लाख की तो हर जो ब्रांड है, टाटा है, एमजी है, या जो भी महिंद्रा है, वो सब आपको ऑप्शंस दे रहे हैं कि इतनी की तो गारंटी हम ले रहे हैं कि नहीं ख़राब होगी। तो अब वो जब अब पाँच लाख किलोमीटर तो आप पेट्रोल की गाड़ी में चलाने के बाद भी इंजन चेंज करवाना पड़ जाता है भाई, ख़राब हो जाती है गाड़ी। और पाँच लाख किलोमीटर अगर आप चलाने का सोच रहे हो तो कम से कम पच्चीस भी, पच्चीस भी ले लो तो कितने साल हो गए भाई, पच्चीस चौक सौ, एक लाख, किलोमीटर आप चार साल में चलाओगे तो पाँच लाख के लिए बीस साल। और आप बोलोगे कि हम तो ज़्यादा चलाएँगे, हम तो एक लाख चलाएँगे एक साल में, पाँच लाख तो चार पाँच साल में चला के दे देंगे। तो भैया फिर पैसे बचा भी तो रहे हो उसी हिसाब से। जब आप एक लाख किलोमीटर एक साल में चलाओगे तो तीन लाख तो आपने वैसे ही वसूल कर लिए, जो आपने एक्स्ट्रा दिए थे फाइव पॉइंट सिक्स और एट पॉइंट सिक्स लाख वाले। तो जब आप आगे पाँच साल में भी एक एक लाख किलोमीटर चलाओगे, पाँच साल में पाँच लाख चला दिए तो कितनी पेट्रोल का पैसा बचा लिया वो भी तो सोचो। कम से कम आप पाँच सात लाख रुपए तो ऐसे ही बचा लोगे। तो बैटरी बदलवा लेना फिर तीन चार लाख में अगर ख़राब हो, अगर हो जाती है तो if a huge if. ये मेरी रिसर्च के अनुसार जो मुझे मालूम पड़ा, ये पूरी वीडियो में मैंने आपको बताया है। I hope आपके कुछ क्वेश्चंस सॉल्व किए हों। कुछ ऑप्शन देता हूँ, सम सजेशंस हैं कार के जिनको बिल्कुल भी नॉलेज नहीं है EV की। देखो, सबसे पहले जो बेस गाड़ी आ रही है कि भैया ये सबसे सस्ती गाड़ी है इंडिया में, वो है एमजी की कॉमेट EV। अब एमजी कॉमेट EV आपको करीबन करीबन आठ लाख रुपए की पड़ रही है, बट उसमें आपको फास्ट Charging का सपोर्ट नहीं है, वो आपको घर पे ही चार्ज करनी पड़ेगी। तो वैसे तो प्रीमियम गाड़ी है, अंदर से बिल्कुल प्रीमियम है, थ्री सिक्सटी व्यू आप देख लीजिए, बढ़िया है, डब्बा जैसा गाड़ी लगती है, आप कहीं भी घुसा दीजिए सिटी में ईजिली चल जाती है। एंड जब यू टर्न मारोगे तो बहुत मज़ा आता है। एंड मन चला के देखिए, एक्सपीरियंस वाज सो ग्रेट। लेकिन उसमें फास्ट Charging का सपोर्ट नहीं है, आपको तीन से चार घंटे कम से कम लगेंगे उस गाड़ी को चार्ज करने के लिए, ये बात याद रखना। अभी हम बात करते हैं कॉमेट EV के बाद टिएगो EV की, जो सेकंड है, 8.6 लाख की गाड़ी है, बेस मॉडल, बढ़िया गाड़ी है, कोई दिक्कत नहीं आएगी। एंड <clears throat> इस गाड़ी को आप फास्ट चार्ज कर सकते हो। इस गाड़ी को चार्ज होने में करीबन करीबन 70-80 मिनट लगते हैं। अगर आप 10 टू या zero to ninety percent, zero to ninety five percent की बात कर रहे हो तो 70 मिनट में आपका काम हो जाएगा। इतने में आप कहीं भी फास्ट Charging जहाँ अवेलेबल है, जो रूट्स मैंने बताया प्लग से आप चेक करके जाइए, वहाँ पर खाना खाइए, या अगर खाना अवेलेबल है उस चार्जर वाले पर, या फिर आप बैठिए, जो भी है वेट कीजिए, और इतने में आपकी गाड़ी चार्ज हो जाएगी, आप आगे निकल जाइए। तीसरी गाड़ी है सिट्रॉन ई सी थ्री, इसमें थोड़ी रेंज आपको ज़्यादा मिल जाएगी, करीबन 230, 220 के आसपास, 20-30 किलोमीटर 40 किलोमीटर रेंज पड़ जाती है। इसका प्राइस है 11.5 लाख। उसके बाद है Nexon EV, Nexon dot EV बहुत अच्छी गाड़ी है, ये चौदह पॉइंट सात मतलब करीबन 15 लाख रुपए की गाड़ी है। इसका पुराना वाला मॉडल भी ट्राई कर सकते हो, 1-2 लाख रुपए आपको सस्ता पड़ जाएगा, बट रेंज आपको उतनी रहेगी, 230, 220, 240। अगर प्यार से चलाओगे तो 250। प्यार से चलाने का मतलब यह है कि हार्ड एक्सेलरेशन नहीं करोगे, सौ सवा सौ पे ही नहीं दौड़ाओगे गाड़ी को, वो पेट्रोल गाड़ी में भी एवरेज नहीं निकलता है, ठीक है। 80-70 पर गाड़ी चलाओ, मस्त रेंज मिलेगी 250 की। अब नेक्सॉन EV मैक्स आ जाती है, जो बड़ी वाली लॉन्ग रेंज है, वो आपको करीबन करीबन 20 लाख रुपए के आसपास पड़ती है। बेस मॉडल करीबन 18-19 लाख रुपए का, जो कि आपको रेंज देगा करीबन करीबन तीन सौ बीस, तीन सौ, तीन सौ, तीन, तीन सौ से तीन सौ बीस किलोमीटर की। अभी एक और है महिंद्रा एक्स यू वी 400, जो ज़्यादा रेंज 300 के आसपास रेंज कम प्राइस में दे रहा है 16 लाख रुपए में, इसको भी आप ट्राई कर सकते हो। एंड ये सब गाड़ियाँ आप चेकआउट कीजिए, ड्राइव कीजिए, टेस्ट ड्राइव लीजिए, जो आपको पसंद आए वो आप खरीद सकते हैं। कुछ सवाल हो तो आप ज़रूर बताइए, वह आप रेगुलर ही वीडियो आने वाली है चैनल पर, मैं बताता रहूँगा कि आपको कौन सी गाड़ी लेनी चाहिए या फिर क्या EV पेट्रोल को वेट करेगी। 2024 चल रहा है एंड बिलीव मी जो आप ट्रेंड देख रहे हो ना 2019 से लेकर 2023 तक EV व्हीकल्स का ग्राफ ऐसे बढ़ रहा है एक्सपोनेंशियली और 2024 में 2023 से पाँच से सात गुना ज़्यादा मतलब मैं एग्जैक्ट नंबर नहीं पता, लेकिन मान लीजिए 2023 में एक लाख गाड़ी बिकी ना तो 2024 में पाँच से छः लाख गाड़ी बिकने वाली है इलेक्ट्रिक की। तो ऑब्वियसली बहुत बड़ा इम्पैक्ट आने वाला है। आप उनमें से एक होना चाहते हैं कि नहीं, ये आपके ऊपर है, लेकिन मैंने आपकी शायद अगर थोड़ी भी मदद करी हो तो इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं। पहली वीडियो मेरे चैनल पे, आई होप आपको वीडियो पसंद आई हो। Thank you very much for watching this video guys. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो hit like, get subscribe and check out Instagram, X, Threads और बाकी की चीज़ें, वहाँ पर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। बाकी आप कमेंट्स हो सकते हैं, कोई भी आपका सवाल हो मैं आपके सवाल का जवाब जरूर दूंगा। Thank you very much, bye bye.